नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, आज के दिन share market, चाहे आप उसको सेंसेक्स को ले लीजिए चाहे निफ्टी को ले लीजिए, गिरावट जो है बहुत ज़बरदस्त देखने के लिए मिली। लगभग 915 पॉइंट के करीब जो है यहाँ पे सेंसेक्स गिरा हुआ है और लगभग निफ्टी को अगर चेक करते हैं तो 281 पॉइंट के करीब यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिल रही है। इस तरह की गिरावट जब भी share market में होती है, चाहे आप हैं हम हैं, सब लोग थोड़ा सा तो डरते हैं, लेकिन इस फियर से आगे जो निकलता है, जो अच्छे स्टॉक्स में इस फियर के टाइम पे अच्छे स्टॉक्स को सस्ते दाम में ख़रीद के लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करता है, वो नेक्स्ट Multibagger आसानी से ढूंढ लेता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे SECTOR के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत हॉट SECTOR है। इस SECTOR के पांच जो है Multibagger Stocks आप लोगों को बताने वाले हैं, जहां पे कि फ्यूचर में अच्छे खासे रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर को ये share दे सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ ज़रूर कहेंगे, वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिए। पहले तो आप लोगों को ये बता दें, अभी हाल ही में 5G जो है इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुका है। प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी, मोदी जी ने जो है लॉन्च कर दिया है। अगर इंडिया के अंदर बात की जाए लास्ट सेवन इयर्स की, तो इंडियन टेलीकॉम टावर इंडस्ट्री जो ग्रोथ दिखाई है 65% की ग्रोथ यहाँ पे देखने के लिए मिली है। साथ ही साथ अगर यहाँ पे टोटल जो मोबाइल बेस्ड ट्रांसरिसीवर स्टेशंस थे, इनके अंदर 187% की ग्रोथ देखने के लिए मिली है। अब मोबाइल के यूज़र्स बढ़ रहे हैं, साथ ही साथ टावर्स बढ़ रहे हैं, ट्रांसरिसीवर बेस स्टेशन बढ़ रहे हैं, तो पूरी की पूरी इंडस्ट्री जो है ग्रोथ यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर एक न्यूज़ के अकॉर्डिंग माना जाए कि इंडस्ट्री 2025 तक जो पूरी डिजिटल इकोनॉमी है इंडिया की, ये वन ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच सकती है, ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है। टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री को अगर डिवाइड किया जाए तो इसको बहुत सारे पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए, या equipment mobile network virtual operators हैं, या वाइट स्पेस स्पेक्ट्रम है, 5G है, टेलीफोन सर्विसेज प्रोवाइडर हैं, ब्रॉडबैंड सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले प्लेयर हैं। मेनली अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर हैं यहाँ पे, टेक्नोलॉजी जो सपोर्ट दे रहे हैं वो हैं, और साथ में जो आप लोगों को सर्विस प्रोवाइडर हैं, जैसे कि ब्रॉडबैंड है या इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली कंपनियां हैं। मेनली इन तीन कैटेगरीज में इनको सब डिवाइड किया जा सकता है। अगर देखा जाए तो हर साल इंडिया के जो हैं नए जितने भी स्मार्टफोन यूज़र हैं बढ़ते चले जा रहे हैं। लास्ट डिकेड में 500 मिलियन न्यू स्मार्टफोन यूज़र जो हैं ऐड हुए हैं इंडिया के अंदर, और 2026 तक एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि टोटल ये 850 मिलियन स्मार्टफोन यूज़र हो जाएंगे, जो कि टोटल 55% होगा टोटल पॉपुलेशन का। तो आप लोग अंदाज़ा लगाइए कि इतने लोग अगर स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो नेटवर्क यूज़ कर रहे होंगे, किन किन कंपनियों को यहाँ पे फ़ायदा हो सकता है। साथ ही साथ अगर टोटल आप लोग देखें कि कितने यहाँ पे जो हैं डिवाइस जो हैं इंस्टॉल्ड डिवाइसेस हैं, 2025 तक माना जा रहा है कि 1 बिलियन इंस्टॉल्ड डिवाइसेस रहेंगे, एक्सपेक्टेड ऐसा किया जा रहा है। और 2025 तक 920 मिलियन यूनिक मोबाइल सब्सक्राइबर जो हैं हो जाएंगे, जिनके अंदर की 5G connections वाले भी होंगे। तो आप लोग अंदाज़ा लगाइए कि ऐसी क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि पूरी टेलीकॉम इंडस्ट्री को, जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं टेलीकॉम इंडस्ट्री की, जो कि आगे आने वाले कुछ सालों के अंदर जो है Multibagger बन सकती है। तो ऐसे ही कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ जो कि पूरी टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए पुश हैं, यानी कि उनके जो हैं उनके लिए पुश मिल रहा है, उनके लिए ग्रोथ फैक्टर यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। तो जो सबसे पहला फैक्टर है वो है पीएलआई स्कीम। गवर्नमेंट ने जो है आत्मनिर्भर भारत अभियान चलाया है। पीएलआई स्कीम यानी कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव दे रही है किन कंपनियों को जो कि मैन्युफैक्चर कर रहे हैं telecom and telecom network networking products को। बारह हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ रुपए की पीएलआई स्कीम यहाँ पे चलाई जा रही है। साथ में इंसेंटिव दिए जा रहे हैं चार हज़ार करोड़ रुपए के डिज़ाइन लेड मैन्युफैक्चरिंग स्कीम के लिए। किसके लिए? एग्जिस्टिंग पीएलआई स्कीम के साथ ही ये भी ऐड किया गया है। तो पहला ये पुश है। दूसरा अगर देखा जाए तो टेलीकॉम SECTOR में 2021 में यहाँ पे रिफॉर्म्स आए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो है आप लोगों को मैं बता दूं भारत नेट प्रोजेक्ट चल रहा है, जिसके तहत हर ग्राम पंचायत को जो है किससे जोड़ा जाएगा, नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। अगेन अब जब इतने बड़े इंडिया के अंदर नेटवर्क से सभी को जोड़ा जाएगा तो उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उसके लिए अच्छी ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी चाहिए, उसके लिए डिवाइसेस चाहिए। तो इन कंपनियों को फ़ायदा होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। साथ ही साथ अगर देखा जाए पूरे वर्ल्ड के अंदर तो पर डे डाटा यूज़ करने में इंडिया नंबर वन है। हर जो है यहाँ पे इंडिया के अंदर जो है हाईएस्ट कंज्यूमर है data per day with approximately five hours of daily time spend on smartphone. मतलब जो भी व्यक्ति स्मार्टफोन यूज़ करते हैं लगभग पाँच घंटे वो जो है स्मार्टफोन पे यूज़ करते हैं। तो अगेन ये एक पुश फैक्टर है। Prime minister WiFi access network interface है जो कि चलाया जा रहा है, इसके तहत भी ब्रॉडबैंड और इंटरनेट सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी और ये सर्विसेज जो भी प्रोवाइड करेंगे उनको बहुत बेनिफिट यहाँ पे हो सकते हैं। तो टोटली अगर देखा जाए दोस्तों तो जो फाइव जी SECTOR अब एक नया SECTOR उभर के आ रहा है, इसके तहत जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर दे रहे हैं या जितने भी जो है क्या दे रहे हैं, सॉफ्टवेयर रिलेटेड सर्विसेज दे रहे हैं, उनको भी बेनिफिट होने के चांसेस हैं। तो ऐसे ही पांच share आप लोगों को हम बताने वाले हैं। ये सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को हम बता चुके हैं। पीएलआई है, नियरली कितने यहाँ पे धीरे-धीरे लोग जुड़ सकते हैं 2025 तक, ये सारी चीज़ें ग्राम पंचायत जुड़ेंगी, तो सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को बता चुके हैं। तो अब बताते हैं पांच ऐसे स्टॉक्स जो कि Multibagger बन सकते हैं आने वाले टाइम में। सबसे पहले नंबर पर अगर देखा जाए तो एच एफ सी एल है। H F C L again दोस्तों टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर में इंडिया के अंदर अच्छी खासी ये कंपनी है जो कि ऑप्टिकल फाइबर या जैसे कि टेलीकॉम इक्विपमेंट है उनकी मैन्युफैक्चरिंग ये कंपनी करती है। दस हज़ार करोड़ रुपए का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है और सेवेंटी सेवन रुपीज़ के करीब ये share ट्रेड कर रहा है। आर ओ सी और आर ओ ई काफ़ी अच्छे खासे हैं इस कंपनी के। डेट देखा जाए तो सात सौ छप्पन करोड़ का और रिजर्व्स दो हज़ार छः सौ इकसठ करोड़ रुपए के हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड अगर देखा जाए तो कंपनी का चार हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा यहाँ पे कंपनी ने रेवेन्यू बनाया था और लगभग तीन सौ करोड़ रुपए के आसपास यहाँ पे कंपनी ने प्रॉफिट बनाया है। एच एफ सी एल पिछले पाँच सालों के दौरान एक सौ छियानवे प्रतिशत के रिटर्न्स दिए हैं। ये कंपनी मैं मानता हूँ काफ़ी दमदार कंपनी है टेलीकॉम इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग SECTOR के अंदर। दूसरा जो share है दोस्तों ये है Sterlite Technologies Limited. Optical fibre cable की मैन्युफैक्चरिंग के अगर देखा जाए तो इंडिया के अंदर नंबर वन है ये कंपनी। जी हाँ दोस्तों, नंबर वन। इवन जो है ओवरसीज़ मार्केट में भी इसकी प्रेजेंस है, यानी कि केवल इंडिया में ही काम नहीं कर रही है, इंडिया के अलावा ग्लोबली ये कंपनी काम कर रही है। ऑर्डर बुक इस कंपनी की अगर देखी जाए तो दस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए की तो इसकी ऑर्डर बुक ही है। मैं कहूँगा बहुत ही ज़बरदस्त ये share है। Even USA, Mexico, Brazil, UAE, China सभी जगह ये कंपनी काम कर रही है। बात करते हैं इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की तो छः हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का है, डेट तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर करोड़ का, रिजर्व्स एक हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए के हैं। आर ओ सी और आर ओ ई थोड़ा सा कम है और इस कंपनी के जो price to earning ratio negative में है। अगेन एक रिस्की share भी ये है, लेकिन इसकी इंडस्ट्री को देखते हुए लगता है कि आगे आने वाले समय में काफ़ी अच्छा खासा काम ये कंपनी कर सकती है। इस कंपनी का अगर हम लोग देखें यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रेंड तो रेवेन्यू पाँच हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का और जो है कंपनी का प्रॉफिट डिक्रीज़ हुआ है पिछले चार सालों के दौरान। साथ ही साथ दोस्तों स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज़ ने पिछले पाँच सालों के दौरान कुछ खास रिटर्न्स दिए नहीं हैं। काफ़ी गिरावट यहाँ पे देखने के लिए मिली, ऑल टाइम हाई से यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिल रही है और एक अपॉर्चुनिटी बनती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों, पूरे जितने भी जो हैं इंडिया के अंदर ऑपरेटर हैं, जियो के सबसे ज़्यादा कस्टमर हैं, अड़तीस करोड़ से ज़्यादा, एयरटेल के पैंतीस करोड़ से ज़्यादा, वी आई यानी कि वोडाफोन आइडिया इक्कीस करोड़ से ज़्यादा और बी एस एन एल के हैं पाँच करोड़ से ज़्यादा। तो जब इतने ज़्यादा इनके यूज़र हैं तो इनको बिल्कुल बेनिफिट तो होना ही है। तो नेक्स्ट जो कंपनी है दोस्तों रिलायंस पावर, जो कि मैं कहता हूँ हर SECTOR में काम करती है, चाहे रिटेल हो, इंटरटेनमेंट हो, डिजिटल सर्विसेज और अब टेलीकॉम SECTOR में रिलायंस जियो के द्वारा ये कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त काम कर रही है। पंद्रह लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है, ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं। इसके अगर आप फाइनेंशियल ट्रेंड देखें तो सात लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का तो इसका यहाँ पे जो है रेवेन्यू रहा है और लगभग इकसठ हज़ार करोड़ रुपए का यहाँ पे इसका टोटल प्रॉफिट भी रहा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने long term में जो है चार हज़ार तीन सौ उनचालीस प्रतिशत के रिटर्न्स दिए। अब जो ये कंपनी है, ये कंपनी अपने बहुत सारे इक्विपमेंट जो हैं बना के दे रही है लोगों को, ब्रॉडबैंड से रिलेटेड, वाईफाई से रिलेटेड इवन, और साथ ही साथ रिलायंस जियो ने बहुत बड़ा मार्केट जो है पूरे इंडिया के अंदर बना दिया है टेलीकॉम इंडस्ट्री में। नेक्स्ट जो Multibagger share बन सकता है भारती एयरटेल, जो कि रिलायंस जियो के बाद दूसरे नंबर पे अभी आ रहा है टेलीकॉम SECTOR में। अगर देखा जाए मार्केट कैपिटलाइजेशन चार हज़ार अड़तालीस, चार लाख अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का, आर ओ सी बारह प्रतिशत, रिटर्न ऑन इक्विटी पाँच प्रतिशत का, dividend yield zero point three eight percentage की, प्रोमोटर के पास फिफ्टी फाइव परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है, प्रॉफिट ग्रोथ एक सौ इकहत्तर प्रतिशत की है इस शेयर की। लेकिन अगर हम बात करें इस कंपनी के पिछले दो साल दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस, तो डाउनफॉल देखने के लिए मिला था, लेकिन अब यहाँ पे कंपनी जो है फिर से प्रॉफिट में लौट के आई है। भारती एयरटेल तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी प्रतिशत के returns over the long run company ने जनरेट किए हैं। आखिरी जो कंपनी है दोस्तों, ये जो कंपनी है टेक महिंद्रा लिमिटेड, ये आईटी सर्विसेज और आईटी इनेबल्ड सर्विसेज जो है देती है कंपनीज़ को, जो है इसके कंज्यूमर हैं उनको। लेकिन जो इसकी खास बात है वो है infrastructure and cloud services, network services, testing services, performance engineering, data analytics. इसमें जो टेलीकॉम से रिलेटेड है, जैसे कि नेटवर्क सर्विसेज हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर क्लाउड सर्विसेज हो गई। ये कंपनी अब जो है इस तरह से काम कर रही है कि जितने भी फाइव जी से इनेबल्ड सर्विसेज हैं वो ये कंपनी काम कर सकती है और कर पाए। नब्बे से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर जो है ये कंपनी काम कर रही है। बहुत ज़बरदस्त कंपनी, एक लाख करोड़ रुपए के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, R O C R O E बहुत ही हाई है, dividend yield one point four five percentage की है। अगर रिजर्व्स देखें तो छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा के इस कंपनी के पास रिजर्व्स हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड कंपनी का बहुत ही ज़बरदस्त है, हर साल जो है प्रॉफिट कंपनी का इंक्रीज़ हो रहा है और over the long run company ने अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है।
रिटर्न 641% के दिए हैं लंबे टाइम में। और दोस्तों मैं ये कहूँगा अगर 5G sector अच्छे से काम करता है आगे आने वाले समय में तो इस तरह के शेयर्स को जो है बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। अगर आपके नॉलेज में भी कुछ ऐसे share है तो कमेंट करके ज़रूर आप लोग हमें बताइएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में UPSTOX, Zerodha, Angel One इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के तीनों इंडिया के टॉप ब्रोकर हैं। तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और एंजॉय कीजिए इन तीनों की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।